जय हिंद बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dear Sharma पर। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को भाग करना सिखाने वाला हूँ। हाँ, यदि आप लोग भाग नहीं कर पाते हैं और भाग करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों को इस वीडियो में ऐसे ही भाग करना सिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल कि दो से भाग में दूंगा 632 को, फिर पाँच से 225 को, सात से 573 को, इसी प्रकार से आठ से बत्तीस चालीस को। और ये एक अलग प्रकार की भाग, अगर आपने इसको नहीं सीखा तो आप भाग में फंस सकते हैं, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और मैं ये भाग वीडियो के लास्ट में कराने वाला हूँ। ये सभी इंपॉर्टेंट भागे हैं, इसलिए आप लोग सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग क्या देखते हैं, सबसे पहली भाग क्या है हमारे पास, दो से हमें भाग देना है 632 को। तो हम लोग कैसे देंगे इसको, तो इसको देने का सबसे आसान तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा। क्या है, इधर दो है तो हम इधर की संख्याएं सभी नहीं देखेंगे, सिर्फ हम सबसे पहले देखेंगे छः वाली, मतलब पहली संख्या कौन सी है, तो पहली संख्या हमारे पास है छः, तो छः देखेंगे। तो अब हम लोग क्या करेंगे, छः है पहली संख्या और दो छोटा होता छः बड़ा होता, आप सभी लोगों को पता होगा। तो अब हम लोग क्या करें, अब हम लोग करेंगे ये कि दो का पहाड़ा हम लोग इतनी बार पढ़ेंगे कि छः आ जाए या छः से कम रह जाए, लेकिन छः से ज़्यादा ना हो। चलो पढ़ लेते हैं। दो इक्कम दो, दो दूनी चार, दो तिहाई छः। मैंने दो का पहाड़ा सिर्फ तीन बार पढ़ा और हमारे पास छः आ गया। अब छः आ गया तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब छः आ गया ना, अब मैंने जितनी बार पढ़ा था, दो का पढ़ा तीन बार पढ़ा था ना, तो तीन बार पढ़ा तो तीन हम यहाँ पर लिखेंगे और जितना आया छः आया तो छः हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग करेंगे ये, इसमें से इसको माइनस करेंगे, तो माइनस करेंगे छः में से छः को घटाएंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, कुछ भी नहीं बचेगा। ठीक है, कुछ भी नहीं बचा तो हम क्रॉस का चिन्ह लगा देते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमारे पास यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा है तो हम उतारेंगे अगली संख्या को, और अगली संख्या हमारे पास है तीन, तो तीन को हम लोग यहाँ पर उतार लेते हैं। अब तीन को हमने उतारा तो यहाँ पर क्या करना, अब हमने दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है कि तीन आ जाए या तीन से कम रह जाए, लेकिन तीन से ज़्यादा ना हो। पढ़ लेते हैं, दो एक कम दो, दो दूनी चार। अब देखते हैं अगर हम दो का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो चार हो जाएगा और चार तीन से ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ दो का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे। तो एक बार पढ़ेंगे तो यहाँ पर दो रह जाएगा और दो तीन से कम होता, यही भाग का रूल होता है, या उसके बराबर आ जाए, उससे कम आ जाए, लेकिन उससे ज़्यादा ना हो। अगर हम चार लिखते तो तीन से ज़्यादा हो जाता और ये भाग गलत हो जाती, तो इसलिए मैंने दो ही लिखा क्योंकि तीन तो आता नहीं है, तो दो लिखा। तब इसमें से इसको भी माइनस करेंगे, माइनस करने के बाद तीन में से दो को घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा एक।
अब एक बचेगा ना, अब उसके बाद हम उतारेंगे अगली संख्या को, क्योंकि ये संख्या है छोटी और तीन दो है बड़ा, इसलिए इसमें इसका भाग नहीं जाएगा। जब इसमें इसका भाग नहीं जाएगा तो हम अगली संख्या को यहाँ पर उतार लेते हैं। तो उतारते हैं, दो है तो दो को हम यहाँ पर उतार लेते हैं। उतारने के बाद ये संख्या बन गई बारह। अब बारह बन गए तो अब हम लोग क्या करें, अब हम लोग करेंगे ये कि दो का पहाड़ा हम लोग इतनी बार पढ़ेंगे कि बारह आ जाए या बारह से कम रह जाए, लेकिन बारह से ज़्यादा ना हो। पढ़ लेते हैं, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चक्कू आठ, दो पंचे दस और दो छंग बारह। कितनी बार पढ़ा हमने, छः बार पढ़ा और बारह आ गया। तो छः बार पढ़ा तो छः हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और बारह आया है तो बारह हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अब इसमें से इसको माइनस कर देंगे। माइनस करने के बाद दो में से दो को घटाएंगे तो हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा और एक में से एक घटाएंगे तो हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। तो इस तरीके से हम लोग भाग कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को ये भाग समझ में आ गई होती होगी। तो हम लोग देखते हैं अगली भाग। तो अब हम लोग देखते हैं अगली भाग। अगली भाग हमारे पास है पाँच सौ में भाग देना है दो सौ पच्चीस को। तो इसको कैसे देंगे, तो सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं भाग में, जो इधर पाँच है तो सबसे पहले इधर की दो सौ पच्चीस नहीं देखेंगे, सिर्फ हम लोग पहली संख्या देखेंगे। तो पहली संख्या हमारे पास यहाँ पर है दो। तो हम लोग क्या करेंगे, पाँच का पहाड़ा अगर हम लोग पढ़ेंगे तो दो में तो जाएगा नहीं, क्योंकि दो छोटा होता है पाँच बड़ा होता है। तो इसलिए अगर ये संख्या छोटी रह जाती है तो इसमें भाग नहीं जाता है। तो फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग करते ये है कि दो संख्याओं को लेते हैं, दो संख्याओं को हम लोग शामिल करते हैं तो संख्या बन गई यहाँ पर बाईस, क्योंकि बाईस बन गए। अब बाईस पाँच से बड़ा होता है तो अब इसका भाग इसमें चला जाएगा, ठीक है। जब चला जाएगा तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो अब इसका पहाड़ा हम लोग इतनी बार पढ़ेंगे कि बाईस आ जाए या बाईस से कम रह जाए, लेकिन बाईस से ज़्यादा ना हो। तो पढ़ते हैं पाँच इक्कम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच चकू बीस, पाँच पचे पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस हो गया ना। अब देख सकते हैं कि पाँच का पहाड़ा हमने इतनी बार पढ़ा कि बाईस से कम रहे लेकिन बाईस से ज़्यादा ना हो। अगर हम लोग पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़ते हैं तो पच्चीस आ जाएगा और पच्चीस बाईस से ज़्यादा होता है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग करेंगे ये सिर्फ पाँच का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे, क्योंकि पाँच का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे तो बीस रह जाएगा और बीस बाईस से कम होता है, ठीक है। कम ले सकते हैं, उसके बराबर ले सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं ले सकते हैं, क्योंकि बाईस तो पाँच के पहाड़े में नहीं आता है, तो हम कम वाली संख्या को ही लेते हैं। तो क्या है, पाँच चौको बीस, चार बार गया ना, चार बार गया तो चार हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और बीस आया तो बीस हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग करेंगे इसमें से इसको माइनस करेंगे, माइनस कर लेते हैं। दो में से जीरो को घटाएंगे तो हमारे पास दो ही बचेगा। कितना बचेगा, दो ही बचेगा ना। अब दो में से दो को घटाएंगे तो हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। अब हमारे पास कुछ भी नहीं बचा तो अब हम लोग क्या करें, अब हम लोग करेंगे ये कि यहाँ पर दो रह गया, दो छोटा रह गया, पाँच बड़ा होता है, इसमें इसका भाग नहीं जाएगा। तब हम लोग उतारेंगे अगली संख्या को, और अगली संख्या हमारे पास है पाँच, पाँच है ना अगली संख्या। तो अब मैंने अगली संख्या को उतारा और संख्या बन गई मेरे पास पच्चीस, पच्चीस बन गई ना। तो अब हम लोग पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ेंगे कि पच्चीस आ जाए, पच्चीस से कम रह जाए, लेकिन पच्चीस से ज़्यादा ना हो। पढ़ते हैं पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच चौको बीस, पचम पच्चीस। कितनी बार गया, पाँच बार। तो पाँच बार गया तो पाँच हम यहाँ पर लिखेंगे और पच्चीस हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, क्योंकि पूरी पूरी संख्या ये कट गई। तो इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या करेंगे, पाँच में से पाँच जाएगा कुछ भी नहीं बचेगा, दो में से दो जाएगा तो भी कुछ नहीं बचेगा। तो इस तरीके से हमने ये वाली भाग भी कंप्लीट कर ली, ठीक है।
तो इस तरीके से हमारी दो भागें कंप्लीट हो गई हैं। अब हम लोग देखते हैं इन दो भागों को, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भागे हैं, इसलिए इनको भी देख देखिए ज़रूर, क्योंकि ये अगर आप लोग इनको नहीं देखोगे तो आप समझ नहीं पाओगे। चलो हम इसको भी देख लेते हैं। तो ये रहे दो एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर। तो हम सबसे पहले क्या देखेंगे, सात से भाग देना है हमें पाँच सौ तिहत्तर को। तो कैसे देंगे, इसको देने के लिए हम सबसे पहले क्या देखेंगे, पहली संख्या देखेंगे। तो पहली संख्या हमारे पास क्या है, पाँच है ना, पाँच है तो हम सात का पहाड़ा कितनी बार पढ़ेंगे, कितनी बार के पढ़ेंगे, क्योंकि पाँच तो छोटा रह जाएगा इसलिए इसमें जाएगा नहीं। जब नहीं जाएगा तो अब हम लोग लेंगे दो संख्याओं को। दो संख्याओं को लेने के बाद हमारे पास संख्या बन जाती है यहाँ पर सत्तावन। अब सत्तावन बन गए, सत्तावन तो सात से बड़ी होती है इसलिए इसमें इसका भाग चला जाएगा। जब इसमें इसका भाग चला जाता है तो अब हम लोग पढ़ेंगे इतनी बार पहाड़ा सात का कि सत्तावन आ जाए या सत्तावन से कम रह जाए, लेकिन सत्तावन से ज़्यादा ना हो। तो पढ़ते हैं, चलो सात इक्कम सात, सात दूनी चौदह, सात तिहाई इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस और सात सती उनचास और सात अठे छप्पन। कितना हो गया, छप्पन। और सात नाम तिरसठ करेंगे तो तिरसठ सौ सत्तावन से ज़्यादा हो जाएगा। तिरसठ अगर कर देंगे तो सत्तावन से ज़्यादा हो जाएगा और हमें क्या करना है, सत्तावन से ज़्यादा नहीं, सत्तावन से कम रखना है या सत्तावन आ जाए। लेकिन सात के पहाड़े में सत्तावन तो आता नहीं है, तो इसलिए क्या करेंगे, सात सत्तावन से कम रखेंगे। सत्तावन से कम कितना है, छप्पन। और हमने कितनी बार पढ़ा, तो सात का पहाड़ा हमने आठ बार पढ़ा। कितनी बार, आठ बार पढ़ा ना, सात अठे छप्पन, तो आठ हम लोग यहाँ पर लिख देंगे और छप्पन हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। ठीक है, अब लिखने के बाद क्या करेंगे, इसमें से इसको माइनस करेंगे, माइनस कर लेते हैं। छः में सात में से छः जाएगा तो एक बचेगा और पाँच में से पाँच जाएगा तो कुछ भी नहीं बचेगा। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास कितना बचा, एक बचा ना। अब हम लोग सात का पहाड़ा पढ़ें तो इतना छोटा रह जाएगा, एक, एक छोटा हो जाएगा तो इसलिए इसमें भाग नहीं जाएगा। तब हम लोग उतारेंगे अगली संख्या को। अगली संख्या हमारे पास तीन है तो तीन हमने यहाँ पर उतार लिया। अब तीन को उतारने के बाद हमारे पास संख्या बन गई तेरह। कितनी बन गई, तेरह। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग करेंगे ये कि सात का पहाड़ा इतनी बार पढ़ेंगे कि तेरह आ जाए या तेरह से कम रह जाए, लेकिन तेरह से ज़्यादा ना हो। पढ़ते हैं, चलो सात इक्कम सात, सात दूनी चौदह। अगर हम दो बार सात का पहाड़ा पढ़ लेते हैं तो चौदह हो जाएगा। चौदह कितने होता है, तेरह से बड़ा होता है। तो इसलिए हम लोग क्या करें, सिर्फ सात का पहाड़ा हम लोग एक ही बार पढ़ेंगे और एक हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और सात हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, सात इक्कम सात। अब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, तेरह में से सात को घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा कितना, छः बचेगा ना, छः बचेगा। अब यही जो छः बचा हुआ है ये हमारा क्या बचा है, शेष बचा है, या इसी को हम लोग बोलते हैं शेषफल बचा हुआ है। क्या है, इसी को हम लोग शेषफल भी बोल सकते हैं या शेष बचा हुआ है। ठीक है, इस तरीके से हमने ये भाग भी कंप्लीट कर ली। तो अब हम लोग देखते हैं लास्ट भाग, और बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है, इसको जरा भी स्किप मत कीजिएगा, बहुत ही ध्यानपूर्वक इसको देखिएगा। चलो देखते हैं।
क्या है, सबसे पहले मेरे पास आठ है और हमें भाग देना है बत्तीस चालीस को। तो हम लोग सबसे पहले पूरी संख्या नहीं देखेंगे, हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग पहली संख्या देखेंगे। तो पहली संख्या हमारे पास तीन है, कितनी है, तीन। अब आठ बड़ा है, तीन छोटा है, तो इसलिए इसमें भाग नहीं जाएगा। जब नहीं जाएगा तो हम दो संख्याओं को यहाँ पर ले लेते हैं। अब दो संख्याओं को लेने के बाद हमारे पास संख्या बन गई बत्तीस। कितनी बन गई, बत्तीस। तो अब हम लोग क्या करें, आठ का पहाड़ा हम लोग इतनी बार पढ़ेंगे कि बत्तीस आ जाए या बत्तीस से कम रह जाए, लेकिन बत्तीस से ज़्यादा ना हो। चलो पढ़ लेते हैं। तो आठ इक्कम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिहाई चौबीस, आठ चक्कू बत्तीस। मैंने आठ का पहाड़ा हम लोगों ने चार बार पढ़ा और हमारे पास पूरी की पूरी संख्या बत्तीस आ गई। अब बत्तीस आ गई, कितनी बार में आए, आठ चक्कू बत्तीस, चार बार में आए ना, तो चार हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और बत्तीस हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। अब बत्तीस लिखने के बाद इसमें से इसको माइनस कर लेंगे। अब दो में से दो को घटाएंगे तो कुछ भी नहीं बचेगा और तीन में से तीन को घटाएंगे तो भी हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। अब यहाँ पर कुछ नहीं बचा, तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग उतारेंगे अगली संख्या को और अगली संख्या हमारे पास है चार। अब यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अगली संख्या चार को उतारा, लेकिन चार छोटा है आठ से, इसलिए इसका भाग इसमें नहीं जाएगा। जब नहीं जाएगा तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब लोग उतारेंगे अगली संख्या जीरो को, क्योंकि यहाँ पर जब संख्या छोटी रह जाती है तो हम अगली संख्या को उतारते हैं। लेकिन यहाँ पर की दूसरी संख्या को उतारने से पहले हम एक संख्या तो ऐसे ही उतार सकते हैं, लेकिन दूसरी संख्या जब हम लोग उतारते हैं तो यहाँ पर हमें जीरो बढ़ाना पड़ता है। अगर हम यहाँ पर जीरो नहीं बढ़ाएंगे तो ये भाग हमारी क्या होगी, गलत हो जाएगी। तो इसलिए क्या करेंगे, दूसरी संख्या उतारने से पहले हम लोग यहाँ पर जीरो बढ़ा लेते हैं। अब हम दूसरी संख्या को उतार लेते हैं, यहाँ पर जीरो है तो जीरो को उतार लेते हैं। यहाँ पर कोई भी संख्या होती तो भी हम उतार लेते हैं जीरो लगा करके यहाँ पर। तो यहाँ पर जीरो तो हमने जीरो उतार लिया। तो हम लोग क्या करें, आठ का पहाड़ा हम लोग इतनी बार पढ़ेंगे कि चालीस आ जाए या चालीस से कम आ जाए, लेकिन चालीस से ज़्यादा ना हो। पढ़ते हैं आठ इक्कम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौको बत्तीस, आठ पंचे चालीस। देख सकते हैं पूरी की पूरी संख्या आ गई आठ पंचे चालीस। तो पाँच हम लोग यहाँ पर लिख देंगे और चालीस हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। अब क्या करें, इसमें से इसको माइनस करेंगे, जीरो में से जीरो जाएगा कुछ भी नहीं बचेगा और चार में से चार जाएगा तो भी कुछ नहीं बचेगा। तो इस तरीके से हमने चारों के चारों के भागों को कंप्लीट कर लिया है। I hope कि आप लोगों को ये भागें समझ में आई होंगी और बहुत ही आसान तरीके से मैंने बताने की कोशिश भी की है। यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thanks.